हेलो दोस्तों, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप ऐसे QR Code कैसे मंगा सकते हैं। मेरे पास Phone Pe का QR Code है, गूगल पे का है, अमेज़ॉन का है और साथ में Paytm का QR Code है। मेरे पास चारों के चारों जो मेन मर्चेंट सेंटर है, इन सब के QR Code मेरे पास अवेलेबल हैं। तो मैं आज बताने वाला हूं कि ये आप कैसे मंगा सकते हैं। इसमें से केवल Paytm का जो ये बिज़नेस का QR Code है, ये केवल पैसे में आया है। तो इसकी Unboxing भी करेंगे और इसके बारे में बात करेंगे कि आप ये कैसे मंगा सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को भी लाइक करिए, जिससे कि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा आपको मिलते रहे। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं QR Code दिखा देता हूँ Phone Pe का। तो ये Phone Pe का QR Code है, ये मेरे को रिसीव हुआ और ये QR Code ऐसे ही आता है। आपको जो डिलीवरी बॉय होगा वो ऐसे ही आपको देगा QR Code. आ, कोई भी बॉक्स या फिर कोई भी पैकेजिंग के अंदर आपको ये देखने के लिए नहीं मिलता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अमेज़ॉन के बारे में। Amazon Pay का जो ये QR Code है ये मेरे को रिसीव हुआ है, ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो मैं बता दूंगा इसको भी कि कैसे आप ये मंगा सकते हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहें जिससे कि आपको क्लियर हो सके। सबसे पहले मैं इसको पीछे की तरफ से खोल लेता हूँ। तो मैंने इसको खोल लिया है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे एक QR Code देखने के लिए मिल रहा है अमेज़ॉन की तरफ से। ये Amazon Pay all in one QR code, तो ये देख सकते हैं आप, एक ये QR Code है और इसके साथ अंदर ही और भी कई चीज़ें हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं अंदर आपके सामने ये दिखेगा एक जो Amazon Pay का एडवर्टाइजमेंट है, ये भी आपको मिलता है देखने के लिए। उसके बाद एक और QR Code आपको छोटा सा और मिलता है जिसको कि आप कहीं पे अटैच कर सकते हैं और इसके साथ और कुछ तो नहीं मिला है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो अमेज़ॉन ने मुझे प्रोवाइड की है और Phone Pe का ये वाला QR Code है। इन सबको साइड रख देते हैं, आगे के बारे में बात कर लेते हैं। अब करते हैं थोड़ा सा गूगल पे का Unboxing. और ये Google Pay Business का जो ये QR Code है इसको भी मैं निकाल लेता हूँ बाहर। तो ये हमारा जो QR Code है ये खुल चुका है। तो जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो पैकेज है मैंने खोल दिया है और इसके अंदर हमें क्या-क्या देखने के लिए मिलता है। तो मैंने सब कुछ निकाल लिया है, इस बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं है। इसके अंदर देखिए क्या-क्या मिलता है। सबसे पहले तो आप यहाँ पे देख सकते हैं QR Code मिला है मुझे एक, ये दूसरा ये QR Code है, दो QR Code और तीसरा ये जिस पे एडवर्टाइजमेंट है गूगल पे एक्सेप्टेड here, और एक जो QR Code के साथ ये जो आपके स्टोर पे लगेगा ये भी आपको इसके साथ देखने के लिए मिलता है। ये इसके अंदर डल जाता है और ये ऐसे आप इसको रख सकते हैं स्टोर पे या फिर जहाँ पे भी आप इसको रखना चाहें वहाँ पे आप रख सकते हैं। चलिए ये सारी चीज़ें तो हो गई। अब करते हैं Paytm वाले की Unboxing. तो ये हमारे पास Paytm का है, इसको मैंने चेक किया था खोल के कि इसके अंदर है कि नहीं है।
एक तो ये हो गया और इसी के साथ में एक ये इसके नीचे वाला जो होल्डर है इसमें ऐसे लगा सकते हैं। यही एक मात्र ऐसा प्रोडक्ट है जिसमें मेरा पैसा लगा है और जितने भी QR Code थे इससे पहले उस सब में पैसा नहीं लगा था। तो ये सब तो हो गया, मैं आपको टोटल QR Code दिखा देता हूँ। एक ये हो गया, दूसरा ये, एक ये हो गया, ये हो गया Google Pay का, और यहाँ पे ये अमेज़ोन के QR Code है। तो चलिए अब आगे का प्रोसीजर बता देता हूँ कि आप कैसे ये सब ऑर्डर कर सकते हैं और सबके लिए अलग-अलग लिंक्स है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको सारी लिंक मिल जाएगी, आपको वहीं पे जाना है और ये सारी चीज़ें वहीं से ऑर्डर होंगी। तो सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ। आप पहले लिंक पे क्लिक करेंगे तो Paytm का खुलेगा, दूसरे पे क्लिक करेंगे तो आपका Phone Pe का खुलेगा, और तीसरे पे क्लिक करेंगे तो Amazon Pay का खुलेगा, और चौथे से आपका ये जो Google Pay का है ये QR Code के लिए आपको अप्लाई करने का ऑप्शन मिलेगा। तो सबसे पहले आपको Paytm for Business का लिंक मिलेगा, जैसा कि मैंने आपको बताया है। आपको इसको ओपन करना है। जैसे ही आप इसे ओपन करते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आने वाला है। आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिख जाएंगे, log in securely by via Paytm या फिर log in via mobile number. तो आप किसी भी ऑप्शन से इसको लॉग इन कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको लॉग इन कर लेता हूँ। फिर आपके सामने आपका नाम पूछा जाएगा कि आपको किस नाम से इसको बनाना है, और हो सकता है आपसे आधार कार्ड की डिटेल्स भी मांगी जाए, तो आपको वहाँ पे आधार कार्ड डिटेल्स भी प्रोवाइड करनी है। फिर आपको अपनी बिज़नेस कैटेगरी चूज़ करनी है। तो मैंने यहाँ पे बिज़नेस कैटेगरी अपनी फूड कर रखी है, तो जितने भी पेमेंट होंगे वो फूड में काउंट होंगे, जितने भी आप पेमेंट रिसीव करेंगे। और ये सारी चीज़ें करके, और यहाँ पे एक ऑप्शन भी दिखता है आपको पैन कार्ड ऐड करने का, आप वहाँ पे पैन कार्ड भी ऐड कर सकते हैं। और फिर आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा सेटलमेंट का, तो ये जो सेटलमेंट होगा ये आपके Paytm के जो मोबाइल नंबर होगा उससे जो लिंक जितने भी बैंक अकाउंट होंगे वो सारे यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे, या फिर आप यहाँ पे ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करके इसको ऐड करना होगा। जैसे ही आप इसमें ऐड करते हैं अपना बैंक अकाउंट तो आपके अकाउंट में एक रुपये क्रेडिट होगा और आपको वैलिडेट करना है कि ये पैसा क्रेडिट हुआ है कि नहीं हुआ है। जैसे ही ये पैसा क्रेडिट हो जाएगा आपको नेक्स्ट ऑप्शन कुछ ऐसा देखने के लिए मिल जाएगा जिसमें आपको पूछेगा कि आप कितने दिनों में सेटलमेंट लेना चाहते हैं। आप यहाँ पे कई चेंजेस आप कर सकते हैं, जैसे कि इंस्टेंट सेटलमेंट, मतलब कि ये तुरंत के तुरंत आपके बैंक में सेटल हो जाएगा, या फिर डेली दस बजे, या फिर डेली दस से चार बजे, या फिर दस, दस बारह या छः बजे। तो ये सारे टाइमिंग्स आप देख सकते हैं, अपने हिसाब से इसको चूज़ कर सकते हैं। तो जैसे ही आप ये सारे काम कर लेते हैं तो आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना ऊपर नाम दिख जाएगा और यहाँ पे हो सकता है आपसे पूछा जाएगा केवाईसी के लिए, तो आप यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने इसके अंदर सारी की सारी डिटेल्स नहीं फिल की है तो मेरे से यहाँ पे केवाईसी की डिटेल्स मांगी जाएगी, तो आपको यहाँ पे जीएसटी नंबर मांगा जाएगा, तो आप यहाँ पे इसको प्रोवाइड कर सकते हैं। इसी के साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे यूपीआई से आप अनलिमिटेड ट्रांजेक्शन रिसीव कर सकते हैं, Paytm पेमेंट्स बैंक से भी अनलिमिटेड है, Paytm वॉलेट से भी है, और आप यहाँ से Paytm पोस्टपेड ऑन ऑफ कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड का यूज़ करना चाहते हैं तो आपको 18% जो ये जीएसटी है ये पे करना पड़ेगा और प्लस एडिशनल कुछ और अगर इसमें वैस और एमडीआर चार्जेस होंगे तो वो भी आपको पे करना होगा। आपको यहाँ पे एक नीचे माई क्यूआर का सेक्शन दिखता है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका QR Code विजिबल हो जाएगा और आप इस QR Code से पेमेंट रिसीव कर सकते हैं। आप जितनी भी पेमेंट रिसीव करेंगे वो यहाँ पे आपको सामने विजिबल हो जाएंगी। अगर आपको बाई चांस ये पेमेंट्स नहीं दिख रही है तो यहाँ पे आप व्यू ऑल पेमेंट पे क्लिक करके ये सारी की सारी पेमेंट आप देख सकते हैं। ये जैसे कि मैंने इसमें तीन बार सेटलमेंट लगा रखी है डेली की, तो यहाँ पे आ, मेरे को ये चार बज के सैंतालीस मिनट पे ये जो ट्रांजेक्शन है वो सेटल हो गया था, जो कि हंड्रेड रुपीज़ का था, जो मैंने पिछले कुछ टाइम पहले रिसीव किए थे आज सुबह से लेके। तो ये सारे ट्रांजेक्शन मेरे बैंक में सेटल हो चुके हैं। तो चलिए अब बात करते हैं Phone Pe for Business के एप्लीकेशन के बारे में और उसका भी हम प्रोसीजर बताते हैं आपको कि आप उसको कैसे रजिस्टर कर सकते हैं। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाके डायरेक्टली इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इंस्टॉल कर लेते हैं हम भी इसको अपने मोबाइल फ़ोन में। सबसे पहले आपको यहाँ पे लोकेशन पूछा जाएगा और आपको लोकेशन अलाउ कर देना है। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है जो कि आपको अभी रजिस्टर करना है। फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आने वाला है, आपको यहाँ पे स्टार्ट now पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना बिज़नेस नाम पूछा जाएगा, आपको बिज़नेस पे क्या नाम रखना है, तो आप यहाँ पे कोई भी नाम अपना रख सकते हैं। यहाँ पे आपको अपनी कैटेगरीज चूज़ कर लेनी है, जैसे कि फ्यूल, कोविन, ट्रैवल, और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन जो आपको दिख रहे हैं यहाँ पे से आप चूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आप इतना काम कर लेंगे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा, आप कंटिन्यू पे क्लिक करिए। फिर आपको यहाँ पे अपना लोकेशन चूज़ कर देना है कि आप कहाँ रहते हैं, उस हिसाब से आपका लोकेशन आ जाएगा और आपको वहाँ का नाम लिख देना है, आपके शॉप का क्या नाम है, यहाँ पे नीचे की तरफ स्टोर का नाम लिख देना है। जैसे ही आप यहाँ पे अपना स्टोर का नाम लिख देते हैं तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि आपका जो शॉप है वो लिस्ट हो गया है, आपको अब पेमेंट एक्सेप्ट करना है तो इसको क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आप Phone Pe वॉलेट से रिसीव करते हैं या फिर भीम यूपीआई से अगर आप इसको रिसीव करते हैं तो आपका कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। जैसे ही आप ये सारा काम कर लेंगे तो यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट चूज़ करना है, आप यहाँ पे बैंक अकाउंट डिटेल्स फिल कर दीजिए। और जैसे ही आप अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे वेरीफाई कर देते हैं तो यहाँ पे आपको एक लाख तक का जो पेमेंट है वो आप रिसीव कर सकते हैं पर मंथ। आपको यहाँ पे अनलिमिटेड करने के लिए आपको और भी डिटेल्स यहाँ पे प्रोवाइड करनी पड़ेगी, जैसे कि आपका पैन कार्ड या फिर जीएसटी नंबर, ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करनी पड़ेगी। अगर आप यहाँ पे शो QR Code पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपके सामने फिर वो QR Code विजिबल हो जाएगा जिस नाम से आपने इसको बना रखा है। आप इसी QR Code का इस्तेमाल करके कोई भी पेमेंट रिसीव कर सकते हैं। थर्ड ऐप है Amazon Pay for Business, आपको इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको उसको भी इंस्टॉल कर लेना है और इसका भी काफ़ी आसान प्रोसेस है। तो आ, इसको हम कर लेते हैं ओपन। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिख जाएगा और आपको उसी नंबर से लॉगिन करना है जिससे कि आपका अमेज़ॉन अकाउंट क्रिएटेड है। और जैसे कि आप, मैंने इसको लॉगिन किया तो देख सकते हैं सबसे पहले ही यहाँ पे आपको एक ऑफ़र दिख जाएगा कि this March earn cashback worth rupees five hundred और अगर आप दस लोगों से पेमेंट रिसीव करते हैं तो आपको सौ रुपये तक का कैशबैक मिल सकता है। आपके सामने डायरेक्ट कुछ ऐसा ही इंटरफेस खुलेगा। आपको हो सकता है कि आपका बैंक अकाउंट यहाँ पे चूज़ करने का ऑप्शन दिखे। मैंने इसको पहले से रजिस्टर कर रखा है तो यहाँ पे मेरे को बैंक अकाउंट का ऑप्शन देखने के लिए नहीं मिल रहा है। आपको डायरेक्टली यहाँ पे बैंक लिंक करने के लिए बोल सकता है। आपको वहाँ पे बैंक वेरीफाई करना है। जैसे ही आप अपना बैंक वेरीफाई कर देते हैं आप अपना पेमेंट रिसीव कर सकते हैं। और इसमें आपको इंस्टेंट सेटलमेंट देखने के लिए मिलता है। आपको वेट नहीं करना है। ये जैसे ही आप कोई भी यूपीआई ट्रांजैक्शन रिसीव करते हैं किसी भी ऐप से तो ये डायरेक्टली आपके बैंक में तुरंत के तुरंत सेटल हो जाएगा। और यहाँ पे आप इसका ट्रांजैक्शन आईडी देख सकते हैं और इसमें स्टेटस देख सकते हैं, सेटल्ड टू बैंक, तुरंत के तुरंत ये हो जाता है। और इस वीडियो के लास्ट में Google Pay for Business के बारे में बात करने वाले हैं हम। तो जैसे ही आप Google Pay for Business को ओपन करते हैं आपको यहाँ पे सेम टू सेम वैसे ही जैसे कि आप गूगल पे में रजिस्टर करते हैं वैसे ही आपको यहाँ पे भी ईमेल आईडी चूज़ करने का ऑप्शन दिखता है। जैसे ही आप यहाँ पे अपना ईमेल आईडी चूज़ कर लें, यहाँ पे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाता है और यहाँ पे कुछ चीज़ें अलाउ करने के लिए बोलता है तो आप इसको अलाउ कर दीजिए, ये आपके मोबाइल नंबर से वेरीफाई होगा। फिर आपके सामने कुछ ऐसा सेटअप आ जाएगा। आपको यहाँ पे नया बिज़नेस ज्वाइन करने का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है, सेटअप बिज़नेस एज ओनर, आपको इस पर क्लिक करना है। पहले आपको यहाँ पे अपना बिज़नेस नेम, फिर शॉप नेम, यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड बिज़नेस नेम और यहाँ पे टाइप ऑफ बिज़नेस, जिसमें आप आ, कैसे आप किसी के साथ पार्टनरशिप में हैं या फिर आप खुद इंडिविजुअली इसको स्टार्ट करना चाहते हैं, ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी होगी। नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पे बिज़नेस कैटेगरी चूज़ करने के लिए दिखता है। आप यहाँ से कोई भी कैटेगरी जो आप चूज़ करना चाहते हैं वो चूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे अपनी कैटेगरी भर लेते हैं तो आपको यहाँ पे लोकेशन चूज़ करने का ऑप्शन दिखता है। आपको यहाँ पे अपना लोकेशन कंफर्म कर देना है। आप यहाँ पे मैप पे भी अपना लोकेशन कंफर्म कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होता है और आपको यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर से ओटीपी को वेरीफाई करना होता है। जैसे ही आप अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लेते हैं, यहाँ पे आपको पैन कार्ड डालने का ऑप्शन दिखता है। आपको यहाँ पे अपना पैन कार्ड नंबर डालना है और यहाँ पे अपना जो पैन कार्ड की फ़ोटो है वो अपलोड कर देनी है। जैसे ही आप अपना पैन कार्ड वेरीफाई कर लेते हैं, यहाँ पे आपको अपना जो बैंक अकाउंट है वो चूज़ करने का ऑप्शन दिखता है। यहाँ पे आप अपना बैंक अकाउंट का नंबर डाल सकते हैं और यहाँ पे अपना उसका आईएफएससी कोड डालना है, जिससे कि आप अपना पेमेंट अपने बैंक में रिसीव कर सकें। फिर यहाँ पे आपको एक एडवर्टाइजमेंट का ऑप्शन भी दिखता है। अगर आप चाहें तो इसको एडवर्टाइज़ भी करा सकते हैं, बट यहाँ पे हम थोड़ी देर के लिए इसको स्किप कर देते हैं। और फिर यहाँ पे आपको पूछा जाएगा बिज़नेस प्रोफाइल ऑप्शन आप कैसा रखना चाहते हैं, तो आप इसको गूगल पे से कनेक्ट भी कर सकते हैं या फिर इसको सेपरेटली भी बना सकते हैं। और यहाँ पे मैं इसको सबमिट कर दूंगा। ये हो सकता है कि मेरी डिटेल्स अभी तैयार होने में कुछ समय लगे, तो ये चेक होगा डिटेल और उसके बाद ये जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा।
और 48 आवर्स के अंदर आपका जो ये अकाउंट है वो वेरीफाई हो जाएगा। आप यहाँ पे अपना QR Code देख सकते हैं। QR Code के ऑप्शन पे जाके यहाँ पे आपको अपना QR Code देखने के लिए मिल जाएगा और आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पे बहुत सारे ऑफ़र्स भी आते हैं। आप अगर पेमेंट रिसीव करते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑफ़र देखने के लिए मिलते हैं, तो आप इन ऑफ़रों को भी ट्राई कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में केवल इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को भी लाइक करिए। Thank you for watching.